Hello student, this side Muslim, this is lecture of discrete mathematics, today we will be study about unit 3, partial order set and lattice. Previous lecture में आपने क्या देखा था? Previous lecture में आपने homomorphism देखा था unit 2 से, I hope आपको homomorphism अच्छे से समझ आ गया होगा, unit 2 आपकी finish हो गई है. Unit 2 में जादा tough नहीं है, बहुत सारी properties हैं बट आपको याद रखनी है, तो आप उस पर practice करोगे तो अच्छे से आपको आ जाएंगी. ठीक है, तो आज हम बात करेंगे partial order set की and lettuce की, ये भी थोड़ा सा tough लगेगा आपको ये topic स्टार्टिक में, फिर अच्छा है, easy है, मतला आपको इसमें chart और graph बहुत सारी चीज़े बनानी है, ठीक है, तो आज हम देख लेते हैं partial order set, partial order set को post set भी बोलते हैं, POS, मतला post set, ठीक with a binary relation R, उसका binary relation करना है R, इस set to be a partial order set और post set, ठीक है, POS, post set भी से बोलते हैं, ठीक है, if the following condition satisfy, तो आपका partial order set तब पार्शल order set के लाएगा, जब वो इन सारी relation को satisfy करेगा, जो ये condition दे रखी हैं, मैंने ये condition आपको दे रखी हैं, P1, P2, P3 के नाम से, P1 आपका जो है, वो है anti-symmetric, और P3 आपका transibility, तो आपने जो है, ये equivalence order set, ये होता है, इकोवेलेंस order set, जो होता है, वो आपके उसके पास भी 3 property होती हैं, 3 condition को satisfy करता है, उसके पास होती है, एक flexibility, एक होती है symmetric और transibility, वहाँ anti-symmetric नहीं होती है, वहाँ symmetric की condition होती है, और जो आपका ये partial order set होता है इसके पास होता है anti-symmetric तो यह जो है reflexivity, anti-symmetric, transivity यह partial order set में आती हैं इसे हम lattice भी बोलते हैं ठीके तो यह जो है आपको जो आपके slayvers में है आपके slayvers में partial order set और lattice है ठीके तो हम इसके बारे में देखेंगे equivalence तो आपको आएगा तो हम पढ़ाएंगे वैसे आपके slayvers में अभी है नहीं ठीके तो जो आपके slayvers में वो आप देख लीजए तो सबसे पहले हम बात कर लेते है reflexibility की तो आपको यह condition आनी चाहिए अच्छे से कि reflexibility होती क्या है ठीके reflexibility जो definition है वो यह क्या कह रही है कि कोई भी set A है ठीके A जो है वो इसके अंदर element A है तो जो वो है वो आपका set में होना चाहिए मतलब ओह ग्रेटर होना चाहिए रेलेशन करना चाहिए A relation A रेलेशन A जो भी set के अंदर है उसका relation A के साथ हो यानी कि A जो है a block करे आपका set a को then it satisfy the condition of respectively आपका क्या कह रहा है कि ये सारी condition को ये satisfy करे तब आपका reflexibility कहलाएगा तो reflexibility के लिए आपने क्या है कि reflexibility जो होती है वो आपस में आपकी reflexibility में क्या होता है कि हर element खुद अपने आपसे relate करता है चाहें तो जो relation होगा आपका कोई भी element होगा वो आपस में relate करना चाहिए जब आपस में आपस में ही मतलब खुद में ही अपने आप में relation करे तो वो क्या कहलाता है reflexibility कहलाता है तो देख लेते हैं कैसे आपस में relation करें तो सबसे पहले हम reflexibility को अराम से उसके example के थ्रू समझते है ठीक है यह condition आपको समझ नहीं आएंगी जादा लेकिन आपको यह condition याद करनी होगी ठीक है तो reflexibility के लिए सबसे पहले हमने क्या ले रखा है एक example में ले रखा है diagonal diagonal की बात करते हैं diagonal matrix से आप easily समझ सकते हो कि कैसे हम इस example जो दे रखे हैं उसको easy समझने की कोशिश करना आप diagonal से यह diagonal मेंने वैलू दे रखी है आपकी 123 matrix में 1122 यह आप इसका देख लिए वैसे जो है reflexibility को कुछ बुक में आपको diagonal से भी गोला जाता है अगर diagonally elements आपके किसी भी set में आ रहे हैं तो वो आपका reflexibility होता है जैसे diagonally का मैंने बना रखा एक देखिए गोला करके circle बनाया और diagonal यह triangle का वो ले रखा है मतलब diagonally और उसके नीचे a set लगा है कहीं कहीं diagonal का reflexibility का symbol है वो यह भी कहलाता है ठीक है तो चलो यह इसकी बात बात में करते हैं पहले एक example देख लेते हैं आपके पास example है a is equal to 1, 2, 3 ठीक है आपके पास example है a is equal to 1, 2, 3 तो आपके पास कोई set है इसका relation आप कैसे बनाऊगे तो इनका relation कब satisfy करेगा तो वो condition हमारे पास होनी चाहिए condition हमाई reflexibility की क्या है कि जो है a, a के साथ मतलब वो करे, a, a के साथ करे कोई भी element है वो खुद के साथ अपना relation दिखाए, खुद के साथ relativity करे तब वो reflexibility होगा तो हमने एक diagonally matrix बना रखी है तो इस diagonally matrix में क्या है कि 1, 1, देखो 1 है वो 1 के साथ matrix बना रहा है, मतलब 1, 1 के साथ flexibility कहती है किसी भी matrix का जो diagonally part होता है जो diagonally होता है वो आपका reflexibility होता है, ठीक है जैसे किसी भी relation, किसी भी set में relation जो हो सका डाइगनली अगर वो proof कर रहा है तो वो आपका क्या है reflexibility है, तो देखिए मैंने इसके लिए example दे रखें, a is equal to 1, 2, 3, तो सबसे पहले relation R1, मैंने example दे रखा, यह R1 का मतलब पहले example, यह empty है कोई भी set आपका empty है, खाली है तो खाली है, तो इसका मतलब उसके अंदर कुछ है ही नहीं, वो किसी, मतलब अपने ना वो खुद के साथ relation कर रहा है, ना किसी साथ भी नहीं कर रहा है, तो यह आपका क्या होगा, R1 जो है वो 5, वो आपका क्या है reflexibility नहीं है, तो मैंने इसलिए cross का निशान लगा दिया है, अब R2 की बात करते है, R2 में क्या है matrix है A into A, मतलब A into A matrix की बात कर रहा है, तो A into A का मतलब कि A में हमारे क्या है, 1, 2, 3 element है, तो 1, 2, 3 element and into 1, 2, 3 element, जब आपस में multiplication करेंगे, तो यह पूरी matrix ही निकल के आएगी न, तो इस में इस पूरी matrix में कहीं न कहीं आपको यह relation मिल के आएगा, 1, 1, 2, 2, 3, 3, तो इसका मतलब यह large multiplication, इसमें आपको खुद मतलब, खुद से relate कर रहे हैं, जो element वो भी मिल रहे है, मतलब 1, 1 भी मिल ला है, 2, 2 भी मिल ला है, 3, 3 भी मिल ला है, तो इसका मतलब कि A क्रॉस A, जो आपका होगा, वो आपका क्या कहलाएगा, reflexibility कहलाएगा, तो yes, यह reflexibility है, अब हम R3 की बात कर लेते हैं, R3 में क्या set दे रखे हैं, आपको 1, 1 दे रखा है, 2, 2 दे रखा है, 3, 3 दे रखा है, जैसे मैंने नीचे लिख दिया है, A, A, B, B, C, C दे रखा है आपको, ठीके, तो यानि कि साथ relation दिखा रहा है, तो वो आपका reflexibility है, तो R3 आपका reflexibility है, मैंने इसलिए yes का टिक लगा दिया, इससे आपको आसानी से समझ में आते होंगे, example से, अब हम R4 की बात कर लेते हैं, R4 में जो set हैं, 1 का 2 के साथ है, 2 का 1 के साथ है, 1 का 1 है, 2 का 2 है, लेकिन हमें क्या proof करना है, कोई भी हमारे पास जो set है, is equal to 1, 2, 3, तो इसी का तो relation हमें दिखाना है, हमारे पास 1, 2 तो element हैं नहीं, हमारे पास 3 element हैं एक set के अंदर, is equal to 1, 2, 3, तो जब 1, 2, 3 element है, तो हमें diagonally, 1 का 1 के साथ relation दिखाना चाहिए, 2 का 2 के साथ, दिखाना चाहिए, 3 का 3 के साथ, तो जो R4 है, उसके अंदर, 1, 2 है, 2, 1 है, तो 1, 1 है, हाँ, तो 1, 1 है, उसने 1, 1 के साथ किया है, तो yes, एक मिला हमें, 2, 2 है, तो 2, 2 का भी उसने किया है, बट हमारा यहां तीनों होना चाहिए 3-3 नहीं है तो यह हमारा reflexibility है यह नहीं तो यह relation जो है वो reflexibility का relation नहीं दिखा रहा है तो इसको हमने cross से दिखा रखा है अब हम R5 की बात कर रहे है R5 एक set है इसमें हमें check करना है कि reflexibility है या नहीं तो आप check करोगे कोई यह relation है 1-1 भी मिल गया 2-2 भी मिल गया 3-3 भी मिल गया तो यह of course है तो यह हमारा है इसको हम yes लिख देंगे ठीक है यह देखने से आपको पता चल गया मैंने बोला कि reflexibility तब होगी जब कोई element अपने ही element के साथ खुद के element के साथ ही relation करे तो वो diagonally जो pair होते हैं वो खुद के element के साथ अपना relation दिखाते हैं तो वो हमारे क्या होते हैं reflexibility होते हैं तो मैंने yes इसका tick लगा दिया आपका yes अब हम R6 example की बात कर लेते हैं R6 में हमने क्या ले रखा है 1,2,2,3 और 1,3 ऐसे element रखें इसमें क्या आपका reflexibility कहीं पर दिख रहा है नहीं दिख रहा है क्योंकि देखिए ऐसे प्यार है ना खुद के साथ नहीं बना रहे है 1,1 के साथ नहीं बना रहा है 2,2 के साथ खुद का relation नहीं दिखा रहा है 3,3 का खुद के साथ relation नहीं दिखा रहा है तो यह जो property होती है वो reflexibility होती है ठीक है तो यह post set के अंदर आपकी तीनों चीज़े condition proof करनी चाहिए तो reflexibility I hope आपको अच्छे से समझ आ गई होगी इन example के साथ आज अब हम देख लेतें anti-symmetric अब कौन से element होते हैं कौन से relation होते हैं जो anti-symmetric नहीं हो सकते ठीक है तो anti-symmetric देखने से पहले उसकी definition देख लेते हैं पहले अब आप anti-symmetric P2 को देखिए if A, B ब्लॉंग करना चाहिए A को मतलब कोई भी set है उसमें A भी है दो elements है वो ब्लॉंग करना चाहिए set A को then कोई भी दो अगर तीन दे रखें तो तीनों ब्लॉंग करने चाहिए then A जो है वो B के साथ relation हो चाहिए and B का A के साथ होना चाहिए then यह क्या बोला है कि अगर कोई set हमारा दे रखा है अगर उसमे relation A का B के साथ है और B का A के साथ है तो वो हमारा anti-symmetric होगा मतला anti-symmetric नहीं होगा अगर किसी set में हमारा A का B के साथ relation दिखा रहे है और B का A के साथ यह तो हमारा anti-symmetric नहीं है वो condition anti-symmetric नहीं है और आपका जो है A relation B and B relation A एक बार ही दिखा सकता और A is equal to B यह कह रहा है कि अगर ऐसी condition हो A, R का B के साथ है और B का A के साथ है तो हमें यह प्रूफ करना है कि जो A है वो हमारा B है A is equal to B है ठीक है यह condition समझने के कोशिश करो यह आपको example से anti-symmetric जादा अच्छे से समझ आए हैं यहां भी हमारे पास सेट A है A के अंदर तीन एलिमेंट है 123 अब हम relation चैक करेंगे सबसे पहले तो relation R is equal to 5 मतलब क्या है कि नल है मतलब सेट खाली है आपका अभी सेट में कोई भी ऐलिमेंट नहीं है तो यह क्या होता है कि यह रिफ्लेक्सिबिल्टी तो होता है क्योंकि क्या खुद का खुद के साथ प्यार होना चाहिए अब यह क्या anti symmetric है हाँ यह है anti symmetric है क्योंकि इसके हमें anti symmetric check करना होता है कि मतलब 1A का B के साथ है तो B का A के साथ तो A is equal to B होना चाहिए। जब यहां पर कुछ ही ही यह नहीं तो हम किसको चेक करें। तो इसका मतलब यह क्या अप्स करना है और रिफल्क्सिविल्टी में क्या होता था कि वो चीज हमें प्रूफ करनी है। एक के साथ हुना चाहिए मतलब खुद का खुद के साथ ऐलिमेंट का होना चाहिए तो वह तो मतलब यहीं हमें आपना ही करें तो पिल ही आए मुठ flu का हमेशन का डॉप कर रहा esperar कि और तो हमएं प्रूफ करना है वो anti symmetric होगा क्योंकि जो null set होता है वो valid relation तो हो सकता है तो हम यह check करना है कि flexibility हो सकता है या anti symmetric हो सकता है तो यह anti symmetric है अब हम बात कर लेते r is equal to a cross a की अब a cross a a cross a का मतलब मैंने बही बता है कि आपके पास matrix है यह जो set है 1,2,3 इसका cardinalty करोगे आप partition product करोगे 1,2,3 के साथ sorry partition product करोगे 1,2,3 के साथ तो 1,2,3 के साथ यह partition का symbol है आप partition कर रहे हो multiplication कर रहे हो किसी का तो यह पूरा diagonally element जितना भी है पूरा आपका यह matrix आ जाएगी तो इस पूरी matrix में देखिए आपको 1,2 भी मिल लाए और 2,1 भी मिल लाए मतलब A,B भी मिल लाए और B,A,B मिल लाए और देखो अगर आप चेक कर रहे हो 1,3 मिल लाए तो 3,1 भी मिल लाए 1,2 मिल लाए तो 2,1 भी मिल लाए 2,3 मिल लाए तो 3,2 भी मिल लाए तो हमें ऐसे element को बिल्कुल ignore करना चाहिए अगर ऐसे element हमारे उस set के अंदर हैं तो वो आपका क्या कहलाएगा ऐसा relation बन रहा है तो वो आपका antisymmetric नहीं होगा तो इसलिए मैंने देखिए a cross a पे आपका cross का निशान लगा दिया a cross a जो है वो भी मैंने गलत प्रूफ कर दिया होता है न कि a b है तो b a है तो हमारे पास यह condition नहीं होनी चाहिए बट यहां है ही नहीं कि a b और b a वाली condition ही नहीं जो हमाई दूसरी प्रूफ करे a is equal to b करे तो यहां पर a is equal to b तो हो सकते हैं 112133 यह diagonally जो elements होते हैं वो हमारे relation को प्रूफ करते हैं antisymmetric तो यह आपका antisymmetric ह है अब हम r is equal to देखे हमारा चौथा वाला देख लेते हैं आपका r is जो चौथे के थर्ड के नीचे है मैंने एक नमबर गाइब कर दिया लेकिन आप देख लीजे r is equal to one two two three और one three अब यह हैं तो आप देख सकते हो के one two one two है तो two three है one three भी है तो मतलब ऐसे element हैं आपके जो a is equal to b मतलब इस टाइब के element है जो is equal to b कह सकते हो आप और आपका a b और b8 नहीं है मतलब ऐसे element हमें इग्नोर कने चाहिए जो a b हो और या ba हो एक साथ नहीं होना चाहिए उस set में तो देखो ऐसे element तो कोई हमारे पास हैं नहीं one two है two three है one three सारे अलग-अलग है ठीके तो यह हमारा anti symmetric होगा अब हम r4 पे देख लेते हैं r is equal to two one two three one one यह भी होगा क्योंकि हमारे पास ऐसा कोई element है नहीं जो one two हो two one हमें ऐसे element को ignore करना चाहिए जो one two two one one three three one ऐसे element now two three three two मतलब कि पहला element और वो दूसरा element ऐसा नहीं होना चाहिए कि कि किसी set का पहला element one two है तो जो दूस two one ऐसा element ही नहीं इसमें तो यह हमारा यह भी anti symmetric होगा अब हम five की बात कर लेते five में relation आप चेक करिए यह आपका two three है three two है two two है three three ती ते को यहां आया यह आपका anti symmetric नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि हमें ऐसी condition मिल गई two three three two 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 three तो हमें two three three two मिल गया तो इसका मतलब कि यह हमारा anti symmetric नहीं है अब हम our last six वाला देख लेते ही one one two two one two तो यह हमारा anti symmetric है क्योंकि यहां पे कोई ऐसी condition नहीं है कि one का two के साथ है या two का one के साथ है three two है या two three है तो यह ऐसी कोई condition नहीं है तो यह हमारा anti symmetric है simple यह चीज़ समझो कि हमें anti symmetric तब नहीं proof करना है जब हमारा हमारा कोई भी condition ये हो के 1 का 2 के साथ कोई भी ऐसा element मतलब A, B के साथ हो B, A के साथ हो relation दिखाता हो और तो ऐसा जो हमारा relation होता है वो हमारा anti-symmetric नहीं होता है तो ठीक है ये आपको I hope anti-symmetric भी अच्छे से समझ आ क्या होगा अब हम बात कर लेते हैं आपके transivity की तो transivity देखने से पहले आप जो third इसकी condition है ये transivity पो set की जो third condition है transivity transivity क्या कहता है कि if A, B, C ब्लॉंग करने चाहिए A को किसी set में आपके 1, 2, 3 हैं वो ब्लॉंग कर रहे है set A को then A, B, B, C then A, C मतलब A, C वाली condition है तो आपको then then वाली condition ये देखनी है A, C मतलब A, B, B, C A, C condition है तो हमें ये प्रूफ करना है तीनों चीज़े एक साथ A, B, B, C, A, C तो हमें ये ऐसी condition प्रूफ करनी है तो इसके लिए हम example देखेंगे उससे ज़्यादा best समझ में आएगा आपको ज़्यादा अच्छे से समझ लोगे अब Transivity का example देखिए Example मैंने सबसे पहले यहाँ भी आपका एक Diagonal matrix बना रखी है पूरे एक set 1, 2, 3 का पूरा partition product ले रखा है ठीक है अब partition product मतलब आपको पता ही होगा cross वाला होता है तो cross वाला A, cross A तो मैंने यह पूरा ले रखा है ठीक है इसके लिए हम relation देखाते हैं पहला example R is equal to A, B, B, A, A, B, B, B तो इसको देखने से पहले आप यह समझ लो मैंने आपको एक चीज ऐसी दिखाई है देखिए आपका जो matrix है उसके नीचे मैंने एक example देखा है ऐसे set हमें ignore करने है A का B के साथ हो B का C के साथ हो मतलब कि मैंने नीचे दिखा रखा है A arrow मतलब इसका कहने का मतलब है A, B, B, C मतलब इसका कहने का मतलब है A arrow B A के elements B में हो B के elements C में हो हमें ऐसे element को ignore करना चाहिए B, B, A, C तो ये तीनों कंडिशन हमारी किसी सेट के अंदर होंगी तब हमारा वो ट्रांजिबिटी होगा ठीक है अगर ये तीनों कंडिशन नहीं है तो हमारा ट्रांजिबिटी नहीं है ठीक है ऐसे हमें चेक करना होगा अगर वो है नहीं तो फिर तब तो वो ट्रांजिबिटी है अगर यह तीनों चीज़े एक जगह नहीं है मतलब एक बी है और आपके पास आजाए जहें बीसी ए से स्टाइप के आजाएं तो आपको चेक करना पड़ेगा कि कॉन सा टांसिविटी है या नहीं है तो आपने सबसे पहले रिलेशन लिया है आर का उसमें चेक करेंगे आप relation है और B का A के साथ है तो मतलब कि हमें क्या मिलना चाहिए A का B के साथ B का A के साथ ठीक है तो हमारा A A क्या हो जाएगा कैंसल हो जाएगा B B मिलना चाहिए A का B के साथ और B का A के साथ और B B कैंसल हो जाएगा तो हमें A मिलना चाहिए तो इसने तो पूरा इसमें सारी चीज देones कोई आपको सब्सक्राइन सकता है तो यह ऐसे है की कोई कंडिशन ही नहीं तो हुए तो हमारा क्यों प्रक्राइब करे沏ल्ट में सफोन एम डापको ये भी ट्रांजिविटी है अब नेक्स कोशन देख लो R is equal to A,B, A,C दे रखा है एकॉमा भी, A,C तो आप देखिए कोई ऐसा element दे रखा A का B के साथ हो रहा है, B का फिर A के साथ हो रहा है फिर A का C के साथ हो रहा है तो ऐसा element है हमें यहां च्टिक्सराइबर और अगर बी एए तो हमें condition kombi मिले एए मिले या हमें पास कोई condition है abc और हमें ac condition मिले सहीं कोई condition च्टिक्सराइबर तो यह भी हमारा है transit See हम हम च्राइक कर लेते हैं हम मतलब सारे yas yas के की तो हमारा wrong अब हम च्राइक कर AB और CB का, तो AB CB हम भी हमारी सी कंडिशन है, चार एलिमेंट्स आ रहे हैं, क्योंकि A का B के साथ, B का C के साथ, फिर C का B के साथ हो रहा है तो SC कंडिशन में हमें कोई चेकी नहीं करना पड़ा है, हमें तीन चीज चेक करनी है, AB होना चाहिए, BC होना चाहिए, तो हमारा अगर AC प्रूफ करें तब ही वो हमारा Transivity होगा अगर उन में से दो चीजे हैं तो तब भी हमारा Transivity नहीं होगा तो यह हमारी Relation जब यहां कुछ चेकी नहीं कर रहा है तो भी यह Transivity है अब हम लेकर देखिए Second Last जो Second Last है A, B, B, C, A, C, A, A अब इसमें क्या होगा कि आपके पास A-B-B है और आपके पास क्या है B-C-B है तो ठीक है मैंने सबसे पहले स्टार्टिंग में आपको एक्जाम्पल बता था A-B होना चाहिए B-C होना चाहिए और उसको आपको मिलना चाहिए A-C तो मिल गया AC, तो यह प्रूफ हो गया, यह तो यहीं प्रूफ हो गया, तो yes का हमने टिक कर दिया, अब हम लास्ट वाला देखेंगे, इसमें क्या CA और BC, अब देखो CA और BC, CA और BC का मतलब क्या है, कि हमारा first element, किसी भी set का first element, और दूसरे element का second element, अगर आपका same है, तो उसका मिलना चाहिए, A, B, हमें क्या मिलना चाहिए था, जैसे CA है, और BC है, तो इसमें भी हमारा क्या है, कि हमें क्या मिलना चाहिए था, C का A से जा रहा है, और B का C के साथ जा रहा है, तो हमें proof करना चाहिए था, किसी element है, तो C का A के साथ, और C का B के साथ, तो हमें दो तो यह हमारा क्या कहलाएगा, यह टांजिविटी नहीं कहलाएगा, यह हमारी कंडिशन टांजिविटी की नहीं होगी, ठीक है, तो यह आपका क्या कहलाएगा, यह आपका जैसे CA है, तो यहाँ AC ले लीजेगा, AC, तो यह आपका क्या होगा, यह टांजिविटी नहीं होगा, तो यह आपका यह example थे transivity के तो transivity की कोशिश क्या रहती है कि वो एक साथ हमें A, B अगर जैसे मैंने second last वाला देखी A, B, B, C और यहां होता A, A तो हमारा यह transivity नहीं होता ठीक है यह transivity नहीं होता क्यों कि हमें A, C नहीं मिलाता अगर A, C विल गया इसलिए हमारा यह transivity हो गया जैसे मैं आपको एक example देदू आपका अब हम पोसेट चेक कर लेते हैं आप पोसेट को चेक करेंगे तो पोसेट के लिए हमारी यह तीनों condition चेक होनी चाहिए reflexivity, anti-symmetric और transivity तो इसको चेक करने के लिए हम पोसेट के आएंगे